नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं सत्य हिंदी का न्यूज बुलेटिन। एक नजर अब तक की सुर्खियों पर। लोकसभा चुनाव 2024 में कुछ ही महीने बाकी हैं। BJP को हराने के लिए कांग्रेस, जेडीयू समेत 28 विपक्षी दलों ने एक साथ मिलकर इंडिया गठबंधन बनाया है। वहीं हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनावों में अपनी सफलता से उत्साहित होकर भाजपा लोकसभा चुनाव के लिए भी उम्मीदवारों को जल्द ही अंतिम रूप देने के लिए तैयार है। पार्टी नेतृत्व राज्यसभा में मौजूदा कुछ दिग्गजों को मैदान में उतरने के लिए प्रोत्साहित करने पर विचार कर रही है। सूत्रों ने कहा है कि सूची जल्दी घोषित करने के प्रयोग ने विधानसभा चुनावों में अच्छा काम किया। अब पार्टी लोकसभा चुनाव में भी इसी मंत्र को आजमाने जा रही है। BJP ने लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके लिए सबसे पहले पार्टी ने प्रत्याशियों के चयन को लेकर उठाया है। पार्टी में किस लोकसभा में किसे टिकट दिया जाए, इसे लेकर भाजपा सर्वे करा रहा है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार सूत्रों ने बताया कि BJP के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की 2 दिवसीय बैठक में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के प्रदेश अध्यक्षों ने प्रेजेंटेशन दिया था। उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह उम्मीदवारों के नाम का जल्दी ऐलान करने के अच्छे नतीजे सामने आए। पहली और दूसरी लिस्ट में जिनके नाम थे उनमें से ज़्यादातर ने आसानी से जीत दर्ज कर ली। जम्मू कश्मीर में सक्रिय मुस्लिम लीग जम्मू कश्मीर मसरत आलम गुट यानी MLJKMA को केंद्र सरकार ने गैरकानूनी संगठन घोषित कर दिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बताया कि UAPA के तहत यह कदम उठाया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि CAA के कार्यान्वयन को कोई नहीं रोक सकता क्योंकि ये देश का कानून है। अमित शाह ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर इस मुद्दे पर लोगों को गुमराह करने का आरोप लगाया। मंगलवार को नेशनल लाइब्रेरी में राज्य भाजपा के सोशल मीडिया और IT wing के लोगों की एक बंद बैठक को संबोधित करते हुए शाह ने कहा कि CAA को लागू करना पार्टी की प्रतिबद्धता है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि उन्हें पूरा विश्वास है कि सेना जम्मू कश्मीर से आतंकवाद का सफाया कर देगी, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने सैनिकों से कहा कि उन्हें कोई गलती नहीं करनी चाहिए जिससे किसी भारतीय को नुकसान पहुंचे। रक्षा मंत्री ने सीमावर्ती जिले राजौरी में सैनिकों से कहा, आप देश के रक्षक हैं, लेकिन मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं कि देश की सुरक्षा सुनिश्चित करने के अलावा लोगों का दिल जीतने की भी आपकी जिम्मेदारी है। ऐसी कोई गलती नहीं होनी चाहिए जिससे किसी भी भारतीय को नुकसान पहुंचे। कर्नाटक में कोरोना की पहली लहर के दौरान येदियुरप्पा सरकार में 40,000 करोड़ रुपए के गबन का आरोप लगाते हुए भाजपा विधायक बसनगौड़ा पाटिल यत्नाल ने चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा है कि अगर उन्हें भाजपा से निकाला गया तो वो उन लोगों का नाम सार्वजनिक कर देंगे जो कथित रूप से उस भ्रष्टाचार में शामिल थे। उन्होंने कहा कि मैं उन लोगों के नाम बताऊंगा जिन्होंने कोरोना महामारी के दौरान लूटपाट की है और अकूत संपत्ति बनाई है। कोरोना की पहली लहर में BS Yediyurappa मुख्यमंत्री थे। उस समय 40,000 करोड़ रुपए का गबन हुआ। उस समय प्रत्येक कोरोना मरीज के नाम पर 8 से 10 लाख रुपए का बिल बनाया गया था, ऐसा उन्होंने आरोप लगाया है।
पश्चिम बंगाल भाजपा नेता अनुपम हाजरा को पार्टी के राष्ट्रीय सचिव पद से हटा दिया गया है। यह घटनाक्रम तब हुआ जब पार्टी प्रमुख जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कई राजनीतिक कार्यक्रमों की मेजबानी के लिए कोलकाता में थे। पूर्व लोकसभा सांसद हाजरा पिछले कुछ समय से राज्य में पार्टी की कार्यप्रणाली के आलोचक रहे हैं। उन्होंने बंगाल भाजपा के नेताओं पर फंड में हेराफेरी का आरोप लगाया था। राज्य का एक भाजपाई गुट उनके पीछे पड़ा था, इसलिए जब मंगलवार को अमित शाह कोलकाता में थे तो हाजरा के खिलाफ इन लोगों ने मोर्चा खोल दिया। अमित शाह के आदेश पर जेपी नड्डा ने फौरन ही अनुपम हाजरा को हटा दिया। हटाने का पत्र पार्टी के संगठन का काम देखने वाले अरुण सिंह ने जारी कर दिया। राहुल गांधी फिर से यात्रा शुरू कर रहे हैं। इस बार इसका नाम भारत जोड़ो यात्रा नहीं होगा, इसका नाम बदलकर भारत न्याय यात्रा कर दिया गया है। कांग्रेस ने घोषणा की है कि 14 जनवरी से शुरू होने वाली भारत जोड़ो यात्रा के दूसरे संस्करण की शुरुआत पूर्व से पश्चिम की ओर होगी। यात्रा पूर्वोत्तर में मणिपुर से शुरू होगी और 20 मार्च को महाराष्ट्र के मुंबई में खत्म होगी। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे 14 जनवरी को मणिपुर से पदयात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा के दौरान 14 राज्यों के 85 जिलों को कवर किया जाएगा। ये मार्च मणिपुर, नागालैंड, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र में 6200 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। बता दें, राहुल गांधी की पिछली भारत जोड़ो यात्रा को गेम चेंजर में से एक माना गया था। कहा जाता है कि उस यात्रा ने पार्टी को कर्नाटक में प्रचंड जीत दर्ज कराने में मदद की। यात्रा का असर तेलंगाना में भी देखा गया। अब देखना होगा कि इस यात्रा का असर क्या पड़ेगा। कांग्रेस ने बताया है कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहुल गांधी की भारत न्याय यात्रा किन मुद्दों पर फोकस करेगी। जयराम रमेश ने बताया कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल जी ने 3 मुद्दे उठाए थे: आर्थिक विषमता, सामाजिक ध्रुवीकरण और राजनीतिक तानाशाही। लेकिन भारत न्याय यात्रा का मुद्दा आर्थिक न्याय, सामाजिक न्याय और राजनीतिक न्याय होगा। जाट राजनीति और महिला पहलवानों का मुद्दा गरमाया हुआ है। अधिकांश महिला पहलवान जाट हैं, वो भाजपा सांसद ब्रजभूषण के खिलाफ खड़ी हुई हैं। इस भाजपा सांसद पर कुछ महिला पहलवानों के यौन शोषण का आरोप है। ऐसे में कांग्रेस पूरी तरह महिला पहलवानों के साथ खड़ी हो गई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने झज्जर जाकर बजरंग पुनिया, दीपक पुनिया और अन्य पहलवानों से मुलाकात की। राहुल का दौरा जाहिर सी बात है कि जाट राजनीति और महिला पहलवानों से जुड़ा हुआ है। संदेश चला गया है। प्रियंका गांधी अपने भाई के जाने से पहले साक्षी मलिक के घर अफसोस जताने पहुंची थी। राहुल गांधी ने बुधवार को छारा गांव में पहलवानों से मुलाकात की। पूर्व सीएम और बसपा नेता मायावती जनवरी में यूपी और उत्तराखंड का दौरा शुरू करने जा रही हैं। यूपी में वो हर जिले में जाएंगी और पार्टी कार्यकर्ताओं से सीधे संवाद करेंगे। हाल ही में उन्होंने अपने भतीजे आकाश को पार्टी का प्रमुख बनाया था। तब कहा गया था कि वो खुद पीछे रहेंगी, लेकिन तमाम अटकलों को खारिज करते हुए उन्होंने यूपी पर पूरे चुनाव के दौरान फोकस करने का फैसला किया है। बसपा सूत्रों ने ये जानकारी दी। बसपा सूत्रों का कहना है कि उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड ऐसे दो राज्य हैं जिनकी देखरेख मायावती खुद करेंगी, जबकि अन्य राज्यों में पार्टी ने या तो प्रभारी और समन्वयक नियुक्त कर दिए हैं या ऐसे करने की प्रक्रिया में है। बता दें, बसपा नेता मायावती दरअसल कई तरह से संभावनाएं तलाश रही हैं। सूत्रों का कहना है कि उनका कांग्रेस से संपर्क बना हुआ है।
अगर अखिलेश इंडिया से बाहर जाते हैं या कांग्रेस से यूपी में सीटों का समझौता नहीं करते हैं तो कांग्रेस बसपा से समझौता कर सकती है। इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष सैम पित्रोदा ने 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर कहा है कि भारत के लोगों को ये तय करना होगा कि वो हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं या वो एक ऐसे राष्ट्र का निर्माण करना चाहते हैं जो वास्तव में सेकुलर हो, जिसमें समावेशी और विविधता में यकीन करता हो। सैम पित्रोदा ने कहा कि 2024 का चुनाव भारत के भविष्य के लिए अहम है। मुझे उम्मीद है कि भारत के लोग सोचेंगे कि 2024 का चुनाव भारत के भविष्य के लिए कितना जरूरी है। केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा के हिंदू राष्ट्र या सेकुलर देश वाले बयान पर जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि सैम पित्रोदा इस बात का उदाहरण है कि कांग्रेस देश की नब्ज, सोच और उसकी आत्मा से काफी दूर हो चुकी है। उन्होंने कहा कि यूपीए की सरकार में जब सैम पित्रोदा बड़े पावरफुल व्यक्ति हुआ करते थे तो 2G घोटाला सामने आया था, देश महंगाई से घिरा था, निवेश घट रहा था। तब सैम पित्रोदा ने कहा था कि थोड़ी महंगाई से क्या होता है, लोगों को थोड़ा सहना चाहिए। जब पुलवामा में आतंकवादी हमला हुआ तो पित्रोदा ने कहा था लोगों को मरने को पैसे मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति राहुल गांधी के मेंटोर हैं। कई तरीके से राहुल गांधी की सोच में भी दिखता है। इनके लिए हिंदुत्व मायने नहीं रखता है। टीएमसी प्रमुख और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन में शामिल नहीं होने का फैसला किया है। सूत्रों के मुताबिक टीएमसी के भी समारोह में कोई प्रतिनिधि भेजने की संभावना नहीं है। हालांकि टीएमसी ने आधिकारिक तौर पर अपने फैसले की घोषणा नहीं की है, लेकिन बनर्जी के करीबी पार्टी सूत्रों ने माना कि पार्टी सत्तारूढ़ भाजपा के राजनीतिक नैरेटिव में शामिल होने को लेकर सावधान है। उनका मानना है कि भाजपा अपने 2024 के लोकसभा अभियान के लिए राम मंदिर उद्घाटन को एक स्प्रिंग बोर्ड के रूप में उपयोग करना चाह रही है और टीएमसी दूसरी भूमिका निभाने के लिए तैयार नहीं है। रेलवे स्टेशनों पर लगे प्रधानमंत्री मोदी के 3D selfie बूथों के लिए 1 करोड़ रुपए से अधिक खर्च हो रहे हैं। इसका खुलासा सूचना का अधिकार है यानी आरटीआई के तहत हुआ है। आरटीआई जवाब के अनुसार श्रेणी ए के स्टेशनों के लिए अस्थायी सेल्फी बूथ की स्वीकृत लागत 1.25 लाख रुपए है, जबकि श्रेणी सी स्टेशनों के लिए स्थायी सेल्फी बूथ की स्थापना लागत 6,25,000 रुपए है। सेल्फी बूथों पर कुल खर्च 1 करोड़ 60 लाख रुपए से अधिक है। यात्री सेल्फी बूथ पर प्रधानमंत्री मोदी की छवि संग फोटो ले सकते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने रेलवे स्टेशनों पर प्रधानमंत्री मोदी की तस्वीरों वाले सेल्फी बूथ स्थापित करना करदाताओं के पैसे की बर्बादी बताया है। खड़गे ने कहा कि मोदी सरकार द्वारा आत्ममुग्ध प्रचार की कोई सीमा नहीं। रेलवे स्टेशनों पर मोदी जी के 3D selfie point स्थापित करके करदाताओं के पैसे की पूरी तरह बर्बादी है। इससे पहले सशस्त्र बलों को मोदी जी के प्रमुख कटआउट के साथ 822 ऐसे सेल्फी पॉइंट स्थापित करने का आदेश देकर हमारे बहादुर सैनिकों के खून और बलिदान का राजनीतिक उपयोग किया गया था। कांग्रेस अध्यक्ष ने दावा किया कि मोदी सरकार ने राज्यों को सूखा और बाढ़ राहत के लिए राशि नहीं दी है। विपक्ष शासित राज्यों की मनरेगा निधि भी लंबित है, लेकिन इसमें इन सस्ते चुनावी स्टंटों पर उदारतापूर्वक सार्वजनिक धन खर्च करने का दुस्साहस है। दिल्ली में इजरायली दूतावास के पास मंगलवार शाम को हुए विस्फोट के मद्देनजर इजरायली राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद ने भारत में अपने नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी की है।
मंगलवार शाम नई दिल्ली के चाणक्यपुरी डिप्लोमेटिक एनक्लेव में इजरायली दूतावास के पास हुए विस्फोट में कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन पीटीआई के अनुसार इजरायल ने कहा है ये विस्फोट शायद आतंकी हमला हो सकता है। इजरायल ने भारत में अपने नागरिकों से कहा कि खुले तौर पर इजरायली प्रतीकों को प्रदर्शित करने से बचें, बल्कि उसे छुपाएं। बड़े पैमाने पर कार्यक्रमों में भाग लेने से परहेज करने और सोशल मीडिया पर यात्रा कार्यक्रम के साथ साथ वास्तविक समय में यात्राओं की तस्वीरों और विवरणों को प्रचारित करने से बचने का भी सुझाव दिया गया है। बता दें, दूतावास के बाहर मंगलवार को विस्फोट ने हड़कंप मचा दिया। सूत्रों ने बताया कि विस्फोट स्थल के पास इजरायली दूतावास के राजदूत को पत्र मिला जो इजरायली झंडे में लिपटा हुआ था। सूत्रों ने बताया कि पत्र में गजा में इजरायल की नाजायज कार्रवाई के बारे में बात की गई और बदला लेने का जिक्र किया गया। अपनी टीम के शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों के नाकाम रहने के बाद भारत के विकेटकीपर बल्लेबाज केएल राहुल ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में शानदार शतक जमाया है। हालांकि शतक बनाने के बाद वो तुरंत आउट हो गए। केएल राहुल ने 133 गेंदों पर 101 रन बनाए। उनकी इस पारी के दम पर भारतीय टीम 200 के आंकड़े को पार कर सकी। खेल के दूसरे दिन के पहले सत्र में भारत की पूरी टीम 245 रनों पर आउट हो गई। इससे पहले भारत ने पहले दिन का खेल खत्म होने तक 8 विकेट के नुकसान पर 208 रन बनाए थे। दक्षिण कोरियाई अभिनेता ली सॉन क्योंग मृत पाए गए हैं। वो ऑस्कर पुरस्कार जीत चुकी फिल्म पैरासाइट में अपने अभिनय के लिए जाने जाते हैं। बुधवार को 48 साल के अभिनेता एक कार में अचेत अवस्था में पाए गए। कार सेंट्रल सोल में एक पार्क के पास खड़ी थी। हालांकि अब तक साफ नहीं है कि ली ने आत्महत्या की है, लेकिन योनहाप न्यूज एजेंसी के अनुसार वो अपने घर पर एक नोट छोड़कर निकले थे।
अब तक की सुर्खियों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए satyahindi.com के साथ।